नमस्कार, मैं Nikhil Pandey आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं rice smart Hindi के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो आज व्याकरण की कक्षा में जो हमारा लक्ष्य है कि सपना एक देखेंगे मुश्किल हजार आएंगे। सपना एक देखेंगे लेकिन मुश्किल हजार आएगी, लेकिन वो मंजर बड़ा खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी। तो जो बच्चे सीटेट की परीक्षा पास करना चाहते हैं वो फटाफट मेरे साथ जुड़ जाएं। आज व्याकरण की कक्षा में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक विराम चिन्ह और अशुद्धियों का संशोधन को हम समझेंगे। आप जानते हैं कि विराम का अर्थ होता है जिस तरह हम बोलते समय रुक रुक करके आराम से, कभी जल्दी कभी तेज बोलने के क्रम में हम अर्थ ग्रहण की प्रक्रिया में जिसका उपयोग करते हैं, उसी प्रकार लिखते समय जब आप कॉपी में लिखते हैं तो कौन-कौन से चिन्हों के माध्यम से आप शुद्ध लेखन कार्य कर सकते हैं, आज हम उन्हीं की चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला जो है विराम चिन्ह। विराम का मतलब होता है ठहराव और चिन्ह का मतलब होता है प्रतीक। तो यहाँ पे विराम चिन्ह या ठहराव चिन्हों के बारे में जानेंगे। तो <coughs> सबसे पहले विराम का अर्थ है विश्राम या ठहराव। विराम का क्या अर्थ है? अर्थ है विश्राम या ठहराव। तो ऐसे प्रक्रिया में हम वाक्य को लिखते या बोलते समय बीच में कहीं थोड़ा बहुत रुकना पड़ता है। जिस भाषा में हम स्पष्ट एवं अर्थवान भावपूर्ण हो जाती है, जिससे भाषा क्या है, स्पष्ट और अर्थवान पूर्ण हो जाती है, भावपूर्ण हो जाती है, अर्थवान हो जाती है। जो हम कहना चाह रहे हैं ठीक वही वही बात लिखी जाती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, विराम चिन्ह कहते हैं। लिखित भाषा के इस विश्राम या ठहराव को दिखाने के लिए कुछ विशेष प्रकार के चिन्हों का हम क्या करते हैं, चिन्हों का प्रयोग करते हैं। इन्हें ही हम क्या कहते हैं, विराम चिन्ह कहते हैं। तो विराम का अर्थ है विश्राम या ठहराव। जिस तरह से हम अपनी बात को बोलते समय रुक करके, धीरे कॉमा लगा करके, फुल स्टॉप लगा करके चीजों को बेहतर भाव ग्रहण करने में बनाते हैं, ठीक उसी प्रकार जब आप कोई चीज लेखन का कार्य कर रहे हैं तो लेखन के दौरान जिन जिन चिन्हों की सहायता से आप भाषा भावों को अर्थ ग्रहण के लिए अच्छा बनाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, विराम चिन्ह कहा जाता है। भावों और विचारों को स्पष्टता करने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, बीच में, अंत में या पहले, विराम चिन्ह कहते हैं। यदि विराम चिन्ह का प्रयोग न किया जाए तो अर्थ का क्या हो जाता है, अनर्थ हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अर्थ का अनर्थ हो जाता है। देखो यहां एक वाक्य है, रोको मत जाने दो, रोको मत जाने दो। आपने क्या कहा, रोको मत जाने दो, लेकिन यहां क्या कहा, रोको मत जाने दो, रोको मत जाने दो, और क्या कहा, रोको मत जाने दो। एक कामा से हमने क्या किया, वाक्य में एक बिंदी एक कॉमा लगाते ही आपके अर्थ में जो परिवर्तन हो गया उसे हम क्या कहते हैं, विराम चिन्ह का इतना बड़ा अर्थ है। इसका उद्देश्य कितना बड़ा होगा कि अर्थ का अनर्थ हो जाता है यदि हम विराम चिन्हों का प्रयोग नहीं करते हैं। तो क्या है, आज कौन-कौन से होते हैं विराम चिन्ह? देखो आप सभी लोगों ने देखा होगा पूर्ण विराम या विराम चिन्ह। देखो जिसे पूर्ण विराम या विराम चिन्ह कहते हैं, जहां वाक्य की समाप्ति हो जाती है, जहां वाक्य अपने अर्थ को पूर्ण रूप से स्पष्ट कर लेता है, उसे विराम या ठहराव कहते हैं। यह पूर्ण विराम होता है। बोलते समय भी जहां वाक्य या विचार खत्म हो जाता है वहां रुक करके फिर अगले विचार की हम क्या करते हैं, प्रस्तावना करते हैं। फिर क्या है, अर्ध विराम है। अब मुख्य मतलब विराम चिन्ह की अपेक्षा जिसमें और थोड़ा कम ज्यादा समय लेते हैं उसे हम क्या कहते हैं, अर्ध विराम कहते हैं। और अर्ध विराम की अपेक्षा जहां उससे भी कम समय लेते हैं उसे अल्प विराम कहते हैं। ठीक है, प्रश्नवाचक चिन्ह आप लोगों ने अक्सर पढ़ा होगा, कौन, कहां, कब, कैसे, क्या, इन सूचक शब्दों के सामने हम क्या करते हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह का लगाते हैं। फिर क्या है, विस्मय बोधक चिन्ह, आश्चर्य प्रकट करने के लिए जिन चिन्हों का हम क्या करते हैं, जिन चिन्हों का प्रयोग करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, विस्मय बोधक आश्चर्य चिन्ह कहते हैं। तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका जो चिन्ह है विराम चिन्ह का चिन्ह है फुल स्टॉप, उसके बाद दूसरा अर्ध विराम जिसमें ये सेमी कॉलन कहते हैं, और फिर उसके बाद है कॉमा अल्प विराम कहते हैं जैसे। तो देखो यहाँ पर क्या है, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह, आप सभी लोग जानते हैं कि प्रश्नवाचक चिन्ह और उद्धरण चिन्ह। जब आप किसी की बातों को कोट करते हैं, जब आप किसी, जैसे गांधी जी ने कहा है ना कि नई तालीम के बारे में चर्चा किया, या भारतेंदु ने कहा कि निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे न हेको सूल। तो आप इसको क्या करते हैं, डबल इन्वर्टेड कामा के रूप में प्रस्तुत कर देते हैं। ये दो प्रकार से यूज किया जाता है, डबल वाला और सिंगल वाला भी। जब कोई बात महत्वपूर्ण हो, भाववाचक हो, तो सिंगल लगा देते हैं, और जब ठीक वही वही बात कही जाए तो डबल लगा देते हैं। दो शब्दों को जोड़ने का काम हम क्या करते हैं, योजक चिन्हों के माध्यम से कहते हैं। जैसे हमें दिन और रात लिखना हो तो दिन और रात के बीच में हम इसका प्रयोग कर देते हैं। उसके बाद निर्देशक चिन्ह, जब आप कोई कहते हैं समाज, तो समाज के आगे निर्देशक चिन्ह लगा करके कि परिवार की पहली प्राथमिकता है, है ना, तो इस तरह से हम निर्देशक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। कोष्टक चिन्हों का प्रयोग अक्सर हम संख्या बताते हैं। जैसे अगर मैं बताऊं कि अलंकार जो है दो प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार। तो हम यहाँ क्या कर देते हैं, ऐसे कोष्टक लगा देते हैं, क और ख या अ ब श द. तो हम इन कोष्टकों का प्रयोग करते हैं। ज्यादातर कोष्टकों का प्रयोग जब आप सवाल लगाते हैं मैथ के सवालों को, वहां पर भी प्रयोग किया जाता है। उसके बाद क्या है, हंस पद है, जिसे आप त्रुटिबोधक चिन्ह कहते हैं। त्रुटिबोधक चिन्ह, जब कोई पंक्ति में अगर कोई गलती हो जाती है तो उसको सुधारने के लिए आप क्या करते हैं, त्रुटिबोधक चिन्हों का प्रयोग करते हैं। रेखांकन, जब किसी महत्वपूर्ण बात को हमें क्या करना होता है, अंडरलाइन करना होता है, तो हम रेखांकन का इस्तेमाल करते हैं। और लाघव चिन्ह का मतलब होता है, जैसे जब कोई चीज छोटा लिखना होता है, अब जैसे यदि आपको लिखना है डॉक्टर, डॉक्टर लिखना है तो आपने क्या लगा दिया, ये छोटा जो चिन्ह होता है, है ना, उसे क्या किया, आचार्य लिखना है, आचार्य लिखना है तो आ लगा करके, आ लगा करके आपने बिंदी लगा दी और यहाँ पे क्या कर दिया, लिखते गए आचार्य। इसी तरह लाघव चिन्ह होता है, लोप चिन्ह होता है, जो चीजों को लोप कर देता है, है ना, छोटा कर देता है कोई चीज का। मान लीजिए कोई बात कह रहे हैं और बीच में बात छोड़नी है तो आपने क्या किया, इस चीज का इस्तेमाल कर दिया। तो इस प्रकार से चिन्हों को लिखते समय जो महत्वपूर्ण चिन्ह है वो याद कर लीजिए, इसका जो चिन्ह संदेश है उसको याद कर लीजिए। पूर्ण विराम, इसका चिन्ह कैसा होता है, अर्ध विराम, अल्प विराम, प्रश्नवाचक, विस्मय बोधक, उद्धरण, योजक चिन्ह होता है, निर्देशक चिन्ह, कोष्टक चिन्ह, हंसपद चिन्ह, रेखांकन या लाघव या लोप। तो इन चिन्हों को याद कर लेंगे तो आप अपने जीवन में जब भी कोई बात लिखिए तो इनके माध्यम से इनको सही सही प्रयोग करना हमें आना चाहिए, सीखना चाहिए। कई बार बच्चे जो अशुद्धियां करते हैं, जो गलतियां करते हैं, वो लिखने में इसी प्रकार की अशुद्धियां करते हैं। ठीक है, अगले तरफ चलते हैं कि इसमें निम्नलिखित में कौन सा अल्प विराम का चिन्ह है। फटाफट इस प्रश्न का उत्तर दे दें कि इसमें अल्प विराम का चिन्ह कौन सा है। क्या अल्प विराम ये है या ये है या ये है, ए बी सी डी, कौन सा है अल्प विराम का चिन्ह? तो अल्प विराम आपने देखा, अल्प विराम आपका आंसर बिल्कुल सही है। जरा देखिए अल्प विराम का चिन्ह यहाँ पे क्या बना हुआ है। तो किसी चीज को बोलते समय, जैसे आज सूर्योदय है ना, बहुत ही चमकीला था, मैं धीरे धीरे ऑफिस के लिए आ रहा था, तो आपने बीच में क्या किया, लगा दिया। अगला प्रश्न देखें आपके सामने यहाँ, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अर्ध विराम चिन्ह है? कौन सा अर्ध विराम का चिन्ह है? अर्ध विराम कौन सा है? फटाफट बता दे। इस प्रश्न का उत्तर आपको याद हो गया होगा। तो अर्ध विराम का क्या है, यहाँ पे जो है वो अर्ध विराम का चिन्ह है। ठीक है, नेक्स्ट बताएं कौन सा है। वाक्य में उचित विराम चिन्ह लगाएं। उसने एम ए M M A B Ed pass किया। अब यहाँ क्या लगाएंगे? एम ए बी एड पास किया, यहाँ फुल स्टॉप लगाएंगे। एम ए बी एड पास किया, आधा वाला लगाएंगे। एम ए बी एड किया या एम ए बी एड किया, कौन सा लगाएंगे? फटाफट आप लोगों ने परीक्षा पास की होगी, बताओ इसमें कौन सा लगेगा। तो देखो एम ए, यहाँ पे एम ए को फुल फॉर्म को छोटा कर दिया गया और यहाँ पे क्या किया, इसका चिन्ह लगा दिया गया, किसका? उचित विराम चिन्ह, और यहाँ क्या हो गया, बी एड। तो नेक्स्ट देखें, इनमें कौन सा विराम चिन्ह ऐसा है जो हिंदी में अंग्रेजी भाषा से लिया गया है? फटाफट बता दे इस प्रश्न का उत्तर आप लोग, कौन सा है बताओ फटाफट प्रश्नों के उत्तर। जो उत्तर देगा वही तो मेरा प्यारा विद्यार्थी है। हिंदी में अंग्रेजी भाषा से कौन सा लिया गया है? तो देखो इसको लिया गया है, जो पूर्ण विराम चिन्ह है उसके लिए अंग्रेजी में ये लगा दिया जाता है, एक डॉट लगा दिया जाता है और यहाँ हिंदी में इसका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है? निर्देशक, लाघव, उपदेशक या विवरण। बताओ इसमें से कौन सा नहीं है? निर्देशक नहीं है या लाघव नहीं है, उपदेशक नहीं है या विवरण नहीं है। विराम चिन्हों में कौन सा नहीं है? तो देखिए आपके सामने उत्तर है, उपदेशक कोई चिन्ह नहीं होता, उपदेश का कोई चिन्ह नहीं होता है। पक्का याद हो गया? याद करते रहो, परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत आवश्यक है। किस वाक्य में विराम चिन्ह का उचित प्रयोग नहीं हुआ है? सुनो सुनो वह गा रही है, सुनो सुनो वह गा रही है, यह दूर से बहुत दूर से आ रहा है, यह दूर से बहुत दूर से आ रहा है। प्रिय महाशय, प्रिय महाशय मैं आपका आभारी हूं। तो प्रिय महाशय देखो यहाँ पे संबोधन का चिन्ह नहीं लगा हुआ है, आपको ध्यान दे दिए होंगे उचित का प्रयोग किसमें नहीं हुआ है। मैं मनुष्य में मानवता देखना चाहती हूं, मैं मनुष्य में मानवता देखना चाहती हूं, उसे देवता बनाने की मेरी इच्छा नहीं है। आप लोग जानते हैं कि जो मुंशी प्रेमचंद है उनके उपन्यास की प्रसिद्ध पंक्ति है, मैं मनुष्य में मानवता देखना चाहती हूं, मैं उसे देवता बनाने की मेरी इच्छा नहीं है। देखो मैं मनुष्य में मानवता, ये जो पुरुष होते हैं ना, ये बड़े चालाक धूर्त टाइप के होते हैं कि मैं मनुष्य में मानवता देखना चाहती हूं। एक स्त्री कहती है कि मैं मनुष्य में पुरुष और स्त्री में विभाजन नहीं चाहती।
मैं मनुष्य में मानवता देखना चाहती हूं, मैं उसे देवता बनाने की मेरी इच्छा नहीं है कि देवता बना करके मूर्ति पूजक के रूप में उसकी स्थापना करना। तो बताएं इसमें से कौन सा है? सुनो सुनो वह गा रही है, है ना। प्रिय महाशय मैं आपका आभारी हूं। सुनो सुनो वह गा रही है, तो सुनो सुनो वह गा रही है उचित प्रयोग नहीं, नहीं है, उचित प्रयोग नहीं है। सुनो सुनो में देखो यहाँ पे ये वाक्य क्या है, प्रिय महाशय में हमें कामा नहीं लगाना चाहिए, ये लगाना चाहिए। यहाँ पे ये आंसर सही, ये ठीक है। हमें क्या करना है, ये प्रिय महाशय में देखो, प्रिय महाशय में क्या होना चाहिए, संबोधक चिन्ह, मैं आपका आभारी हूं, ये वाला यहाँ पे क्या है, उचित वाक्य का प्रयोग नहीं हुआ है। सुनो सुनो में देखो, और यहां भी देखो जो सुनो सुनो है ये एक शब्द आवृत्ति आ रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं, सुनो सुनो कर सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ये दोनों बातें आपको समझ लेना चाहिए। देखो संबोधन चिन्ह क्या होता है, अरे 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 क्या करते हैं, अरे अरे में हम लगा देते हैं संबोधन। सुनो सुनो में भी हम क्या कर सकते हैं, इस शब्द को लगा सकते हैं, दोनों तरफ से देखना होता है। नेक्स्ट है आपके पास अशुद्धि का संशोधन कैसे किया जाए, इसकी चर्चा करनी है। अशुद्धि का मतलब क्या होता है, वाक्य को लिखते समय किसी प्रकार से वाक्य को लिखते समय जो आपके सामने अशुद्धि आ जाती है उसको क्या कहते हैं, अशुद्धियों का संशोधन करना। तो अशुद्धियों का संशोधन करने से आशय क्या है, शुद्धता मानव जीवन का आदर्श है। देखो क्या है, शुद्धता मानव जीवन का आदर्श है। बिना शुद्धता के देखो आप सभी लोग जानते हैं कि शुद्धता क्या है, मानव जीवन का क्या है, आधार है। शुद्धता क्या है, मानव जीवन का आधार है। और मानव जीवन का यह जो आदर्श है इसे हम कैसे देखते हैं कि मानव जीवन का आदर्श है। अतः मनुष्य, मनुष्य जो है, अतः मनुष्य, अतः मनुष्य, मनुष्य जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में शुद्धता चाहता है। मनुष्य क्या चाहता है, मनुष्य जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में शुद्धता चाहता है। भाषा के शुद्ध संयमित प्रयोग से शिष्टाचार, सहयोग, आत्मीयता, प्रेम, दृश्य अनेक सद्गुणों का विकास होता है। देखो हम क्या चाह रहे हैं कि जब कोई बच्चा लेखन कार्य करता है, बोलने का कार्य करता है, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ये सारे काम आप शुद्धता से करें। वैसे तो मानव जीवन में हर जगह शुद्धता चाहता है, मनुष्य को जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में शुद्धता चाहिए होता है। तो कहा है कि कहावत भी है कि बात ही हाथी पाइए, बात ही हाथी पांव। देखो मध्यकाल में एक कवि गंग हुए, वो राजा के दरबार में कविता सुनाया करते थे, लेकिन ये बात रानी को जमती नहीं थी। रानी ने कहा कि हे कवि, मेरी प्रशंसा में कुछ गीत गाओ। तो उन्होंने कहा कि मैं राजा की प्रशंसा के गीत गाता हूं, आपके नहीं। अब उन्होंने रानी को मना कर दिया और रानी ने तुरंत ही महावत को कहा कि इसको हाथी से कुचलवा दो। कभी गंग को क्या है, उनकी बातों के नाते हाथी के पैरों तले क्या किया गया, कूच दिया गया, मर गए बेचारे। देखो, तो गलतियां नहीं करना चाहिए जीवन में। बात ही हाथी राखिए, बात ही हाथी पाओ। अर्थात अच्छी बातचीत, अच्छी बातचीत अच्छी है तो व्यक्ति को हाथी पर बिठाया जाता है, अर्थात उसे सम्मान किया जाता है। और यदि बातचीत खराब है तो उसे क्या है, हाथी के पैरों कुचलवा दिया जाता है, अर्थात उसे दंडित किया जाता है। बात ही हाथी पाइए और बातें ही हाथी पाओ, बातों से ही तो हाथी मिलती है। देखो, एक अध्यापक जीवन में विविध क्षेत्रों में कोई बातचीत संप्रेषण अच्छा होना चाहिए। संप्रेषण की उपस्थिति में ही तो एक अच्छा वक्ता, एक अच्छा श्रोता, एक अच्छा पाठक तैयार होता है। तो इस रूप में हमें क्या है, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में हमें कार्य करना चाहिए, शुद्धता के लिए कार्य करना चाहिए। मानव जीवन जो है वो शुद्धता को ज्यादा प्रेम करता है। हर व्यक्ति चाहता है आप स्पष्ट हो, अच्छे हो, आपके व्यक्तित्व में, में वो चीज झलके। तो मनुष्य के व्यक्तित्व की पहली पहचान उसकी भाषा से होती है। बिल्कुल सही बात है, मनुष्य के व्यक्तित्व की जो पहचान होती है वह उसकी भाषा से होती है। जो जैसा बोलता है वो वैसा प्राप्त करता है। तो आप अच्छा बोलो, प्रिय बोलिए, अच्छा बोलिए, सुंदर बोलिए, सहयोगात्मक बोलिए, उसके व्यक्तित्व की। अब कोई बड़ा कर्कश बोल रहा है, बहुत खराब आवाज जिसकी सुनने में अच्छी नहीं लगती, आप मिलना भी नहीं चाहते। तो सबसे भाषा से होती, भाषा का सौंदर्य, श्रेष्ठ विचार, वाक संयम। देखो, भाषा का जो संयम है, एक तो श्रेष्ठ विचारों को कहना चाहिए, उदात्त विचारों को कहना चाहिए। दूसरा क्या है, वाक संयम, मतलब वाणी पर आपके संयम होना चाहिए, कहीं भी कुछ भी नहीं बोल देना चाहिए, सरलता होनी चाहिए। आप जो कुछ कहते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, उसमें क्या है, एक प्रकार की सरलता चाहिए, स्पष्टता और भावों के अनुकूल शब्दों के प्रयोग से पल्लवित होता है। भावों के अनुकूल होना चाहिए। अब मैं नाराज हूं तो मेरी भाषा में वो नाराजगी दिखनी चाहिए। अब मुझे गुस्सा आ रहा है और मैं म्याऊं म्याऊं कर रहा हूं तो वो भाषा गलत हो जाएगी। इस नाते अनुकूल शब्दों का प्रयोग से पल्लवित होता है। स्पष्ट भावों का क्या होता है, अनुकूल शब्दों के प्रयोग से। अर्थात संप्रेषण के दृष्टि से भी भाषा की पूर्ण इकाई वाक्य है। संप्रेषण की दृष्टि से, है ना, भाषा की जो पूर्ण इकाई है वो क्या है? वाक्य है। दो या दो से अधिक शब्दों के सार्थक व्यवस्थित क्रमबद्ध समूह को हम क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। संरचना की दृष्टि से पदों का सार्थक समूह ही वाक्य है। संरचना की दृष्टि से पदों का सार्थक समूह क्या है? ही वाक्य है। भाषा में ध्वनि से, शब्द से, शब्द से पद और पद से वाक्यांश तथा वाक्यांश से क्या बनता है? पूर्ण वाक्य की रचना होती है। याद कर लो, भाषा की जो प्रारंभिक इकाई है, सबसे पहले क्या होता है? सबसे पहले भाषा में ध्वनि होती है। ध्वनि से वर्ण, वर्ण से क्या होता है? शब्द, और शब्दों से पद की निर्मिति, और पदों से वाक्यांश, और वाक्यांशों से पूर्ण वाक्य की इकाई क्या होती है? उसकी रचना होती है। तो मनुष्य मानव जीवन में जो कुछ भी वो प्रयास करता है अच्छा करने के लिए, इन कोटियों को समझना बहुत आवश्यक है। तो इस प्रकार अगला देखिए आपके सामने क्या है, शब्दों में क्या होता है। संज्ञा को आप पढ़ते हैं, सर्वनाम को पढ़ते हैं, विशेषण को पढ़ते हैं, क्रिया को पढ़ते हैं, क्रिया विशेषण को पढ़ते हैं, अवयव को पढ़ते हैं, उपसर्ग को पढ़ते हैं, संधि और समास को पढ़ते हैं, काल वचन आदि को पढ़ते हैं। तो देखिए जो अशुद्धियां होंगी वो कितने प्रकार से आप पकड़ सकते हैं। किसी वाक्य में, एक पूर्ण वाक्य में हो सकता है उसमें संज्ञा की गलती हो, हो सकता है उसमें सर्वनाम की गलती हो, हो सकता है उसमें विशेषण की गलती हो, हो सकता है उसमें क्रिया की गलती हो, हो सकता है उसमें क्रिया विशेषण की गलती हो, हो सकता है उसमें अवयव की गलती हो। किसी पूर्ण वाक्य में उपसर्ग, संधि या समास, काल, वचन की गलतियां हो सकती हैं, इनकी अशुद्धियां हो सकती हैं। इसी कारण वाक्य इसी आदि द्वारा निर्धारित होते हैं। तो इसीलिए वाक्य की शुद्धता का ज्ञान प्राप्त करने हेतु हमें व्याकरणिक तत्वों का सम्यक ज्ञान आवश्यक है। तो व्याकरणिक तत्व कौन-कौन से हो गए? संज्ञा, वर्ण, शब्द, वाक्य, पद, कारक, समास, ये सभी क्या है? व्याकरण की कोटियां हैं जिनके माध्यम से हम वाक्य जो लिखे जा रहे हैं उनकी गलतियों को पहचान सकते हैं। शुद्धता मानव जीवन का आदर्श है। अतः मनुष्य, मनुष्य, मनुष्य क्या है? मनुष्य जो मनुष्य है वो मनुष्य जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में शुद्धता चाहता है। मनुष्य क्या चाहता है? मनुष्य क्या चाहता है? जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में क्या चाहता है? वो सुंदरता को प्राप्त करना चाहता है, शुद्धता को प्राप्त करना चाहता है।
तो जो सुंदर है, जो अशुद्धि जिसमें नहीं है, वही तो अच्छा है, वही तो सुंदर है। तो मानव जीवन में लेखन करते समय एक विद्यार्थी इन तमाम प्रकार के व्याकरणिक कोटियों की गलती करता है। तब हमें ये जानना होगा कि अशुद्धियों के प्रकार कौन-कौन से अशुद्धियों के प्रकार हो सकते हैं। देखो, सबसे पहले तो संज्ञा संबंधी अशुद्धि ही हो सकता है। संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान के नाम को हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। संज्ञा शब्द सम जमा ज्ञान, समान रूप से ज्ञान कराने वाले तत्व को हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। दूसरी अशुद्धि उससे क्या हो सकती है? सर्वनाम की हो सकती है। सर्वनाम मतलब जिसमें सभी के नाम समाहित हैं। सर्वनाम का मतलब होता है सभी नामों के स्थान पर हम क्या करते हैं? सर्वनामों का प्रयोग करते हैं। तो ये क्या हो गया? सर्वनाम के रूप में विशेषण। जब वाक्य में किसी की विशेषता बताई जाती है, है तो उसे विशेषण कहते हैं। वाक्य में जो क्रिया होती है उसे क्रिया कहते हैं। और कारक क्या करते हैं? दो शब्दों के बीच संबंध बताने का कार्य क्या करते हैं? कारक करते हैं। तो ज्यादातर परीक्षाओं में जो अशुद्धियां आती हैं वो संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण और कारक से आती हैं। तो हमें इन अशुद्धियों को समझना होगा, याद करना होगा, पढ़ना होगा, इनके नियमों को जानना होगा। यदि आप ये इतना इसका आप लोग चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। देखो मेरे प्यारे विद्यार्थी, आप सभी लोगों का स्वागत है। जो लोग मेरे Facebook पेज से जुड़े हुए हैं उनका भी स्वागत है। आप जम के पढ़ाई करें, तैयारी करें, इन्हीं अपेक्षाओं के साथ आइए हम जरा देखते हैं कि लिंग और अशुद्धियां कौन-कौन सी होती हैं। तो संज्ञा के तीन रूप होते हैं। आप लोग जानते हैं कि संज्ञा के तीन रूप होते हैं, लिंग, वचन और कारक के रूप में हम क्या करते हैं, लिंग और वचन और कारक, ये संज्ञा के अंदर की गलतियां होती हैं। उसके बाद वर्ण संबंधी अशुद्धि भाषा की सबसे छोटी इकाई है, स्वतंत्र है, जिसका खंड नहीं किया जा सकता, जो सार्थक होती हैं उसे वर्ण कहते हैं। हो सकता है वर्णों के लेखन में, उच्चारण में, स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण, विसर्ग वर्णों में जो अशुद्धियां पाई जाती हैं उन्हें वर्ण की अशुद्धियां कहते हैं। फिर क्या है? अवयव की अशुद्धियां। अवयव जिसका कुछ भी व्यय नहीं होता है उनकी जो अशुद्धियां होती हैं, क्रिया विशेषण की या निपात की या कालवाचक की, ये सभी इसमें क्या है, आ जाती हैं अवयव की अशुद्धियों में। फिर है प्रसर्ग संबंधी, मतलब जो उपसर्ग और प्रत्यय लगाते हैं, शब्दों के मूल क्रिया में जो परिवर्तन आप कर देते हैं उसमें जो गलतियां पाई जाती हैं उसे कहते हैं।
फिर है लोकोक्तियां और मुहावरे संबंधी लोकोक्तियों का सही अर्थों में प्रयोग, वाक्य प्रयोग होना चाहिए। कई बार इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मुहावरे संबंधी अशुद्धियां भी बालकों से हो जाती हैं। उसके बाद क्या है, अनुपयुक्त, कई बार ऐसे शब्द जो वाक्य में आवश्यक नहीं है उनको रख दिया जाता है तो उन्हें क्या कहते हैं, अनुपयुक्त संबंधी अशुद्धियां कहते हैं। तो देखिए यहां पर क्या है कि अशुद्धियों का ये देखो आपके सामने प्रकार है, इनको स्क्रीनशॉट ले लो, ये बहुत जरूरी है, जिनको आपको पढ़ने, याद करने, समझने में आसानी होगी। ठीक है, पक्का। अब आइए प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा वाक्य अशुद्ध है? वह अनेक मामलों में गवाह था, नुपुर की ध्वनि मनमोहक है, आपकी मनोकामना पूरी हो, मनीषी गण मेरी बात पर ध्यान दे। फटाफट बताइए इसमें किस प्रकार की अशुद्धि है, फटाफट बता दें इसमें किस प्रकार की क्या है, अशुद्धि है। तो वह अनेकों मामलों में गवाह था, नहीं अनेक, ये जो है यहाँ पे अनेक हो जाएगा, अनेक, अनेक मामलों में गवाह था। वह क्या है, अनेक मामलों में क्या था, गवाह था। देखो नुपुर की ध्वनि मनमोहक है, बिल्कुल सही है। आपकी मनोकामना पूरी हो, आप सभी लोगों के मन में जो CTET के प्रति इच्छा है वो पूरी हो, ये एकदम बिल्कुल सही है। मनीषी, मनीषी गण जो विद्वत गण है मेरी बातों पर ध्यान दें। ठीक है, बिल्कुल सही उत्तर है, आप बहुत सारे लोगों ने सही उत्तर दिया है। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। सांसारिक समस्याओं में सभी फंसे हैं, सांसारिक समस्याओं में सभी फंसे हैं। निरपराध व्यक्ति को दंड क्यों मिला? दूसरा, हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। अत्यधिक दुख सहा नहीं जाता, अत्यधिक दुख सहा नहीं जाता। निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य कौन सा है? फटाफट बताइए, इस प्रश्न का उत्तर बताना है आपको। तो देखो यहाँ पे जो शुद्ध वाक्य है वो कौन सा है कि निरपराध व्यक्ति को दंड क्यों मिला, दंड क्यों मिला, है ना। नेक्स्ट प्रश्न पर आते हैं, उसे मृत्यु दंड की सजा मिली, उसे मृत्यु दंड की सजा मिली। प्रस्तुत वाक्य में अशुद्धि को स्पष्ट करें। संस्कृत के शब्दों का प्रयोग हुआ है, विदेशी शब्द सजा का प्रयोग हुआ है, दंड और सजा समानार्थी शब्दों का प्रयोग हुआ है।
कोई अशुद्धि नहीं है। फटाफट बताइए इस प्रश्न का उत्तर, क्या इसमें कोई अशुद्धि नहीं है? दंड और सजा दोनों समानार्थी शब्द हैं, या सजा विदेशी शब्द का प्रयोग हुआ है या संस्कृत के शब्दों का प्रयोग हुआ है? तो देखो दंड और सजा दोनों समानार्थी शब्दों का प्रयोग हुआ है, तो यहाँ दंड और सजा, उसे मृत्यु की सजा मिली है, मिली उसे मृत्यु दंड। अगर यहाँ पे क्या कर देता, मृत्यु दंड तो है ही अपने आप में, मृत्यु दंड की सजा दोनों समानार्थी के रूप में आ गया। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? अशुद्ध को पहचानना है, फटाफट बता दो अशुद्ध वाक्य कौन सा है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। हर एक खिड़की मैदान में पहुंच गए, हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गए, हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गए, सड़क पर बहुत भीड़ है, अध्ययन के लिए अच्छी पुस्तकें आवश्यक हैं, साहित्य और संस्कृति का गहरा संबंध है। ये बात तो सही, साहित्य और संस्कृति का गहरा संबंध है, तो इसमें अशुद्ध क्या है? हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गए, हर एक, हर एक, हर लगाने की क्या जरूरत है, है ना? हर खिलाड़ी मैदान में पहुंच गए, एक का क्या हाँ कोई अभिप्राय नहीं है, मैदान में पहुंच गए तो बिल्कुल सही है। तो यहाँ वाक्य की दो अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। सड़क पर बहुत भीड़ है, अध्ययन के लिए अच्छी पुस्तकें आवश्यक है, साहित्य और संस्कृति का गहरा संबंध है, बिल्कुल सही बात है। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, आपको बताना है फटाफट। कवि ने संपादक को एक कविता भेजी, अध्यापक ने शिष्य से प्रश्न पूछा, अध्यापक ने शिष्य से प्रश्न पूछा, बच्चों ने कहा था पर आपने नहीं सुना, बच्चों ने कहा था पर आपने नहीं सुना। अमित ने जेब से दस का रुपए का नोट, दस रुपए का नोट निकाला। बताइए इसमें कौन सा अशुद्ध है, अशुद्ध है, अशुद्ध है। तो देखिए अध्यापक ने, अध्यापक ने शिष्य से प्रश्न पूछा, अध्यापक ने शिष्य से प्रश्न पूछा। यहाँ पर प्रश्न जब पूछ रहा है तो मैंने बताया था कि यहाँ प्रश्न का चिन्ह होना चाहिए, है ना, प्रश्न पूछा, पूछने का चिन्ह होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है। उसका कहना था कि आप उसे जानते हैं, उसका कहना था कि आप उसे जानते हैं। राम गाते गाते सरोवर तक गया, वह प्रायः मेरे वहां आता था। आवाम सभा में प्रत्येक वर्गों का प्रतिनिधि उपस्थिति थे, उपस्थित, उपस्थिति थे। तो यहां बताएं अशुद्ध क्या है, अशुद्ध बताना है। देखो उपस्थित थे, आम सभा में प्रत्येक वर्गों के प्रतिनिधि उपस्थिति, उपस्थित, तित, त, त, त था, उपस्थित थे। तो यहाँ पे ये अशुद्धि आ गया। इस नाते वाक्य क्या है, वह प्राय मेरे वहां आता, बिल्कुल सही है। राम गाते गाते सरोवर तक गया।
नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से एक वाक्य त्रुटिपूर्ण है, बताएं कौन सा वाक्य यहां पर त्रुटिपूर्ण है। संभवतः मैं रविवार को आ जाऊंगा, संभवतः मैं रविवार को आ जाऊंगा। जीती मक्खी निगल नहीं जाती, जीती मक्खी निगली नहीं जाती। विद्या सदैव सदैव साथ रहने वाला धन है, सदैव हो, सदैव साथ रहने वाला धन है। मुझे आशंका है कि निष्पक्ष चुनाव नहीं हो पाएंगे, मुझे आशंका है कि निष्पक्ष चुनाव नहीं हो पाएंगे। यहाँ पे कौन सी गलती है? देखो यहाँ पे दो मात्राओं की गलती है। यहाँ सदैव जो शब्द है यहाँ नहीं लिखा हुआ है, सदैव शब्द आना चाहिए और यहाँ पे नहीं लगा है, इसी नाते क्या है यहाँ पे क्या है त्रुटिपूर्ण है। नेक्स्ट आप देखें, निम्नलिखित में एक अशुद्ध है, ये सही हो गया आपका। उसके बाद निम्नलिखित मैं गाने की, नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में अशुद्ध वाक्य चुनिए। अशुद्ध वाक्य का चयन आपको करना है। मैं गाने की मेहनत कर रहा हूं, मैं गाने की कसरत कर रहा हूं, मैं गाने की अभ्यास कर रहा हूं, मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूं। तो शुद्ध वाक्य का चयन करना है। यहां पर है मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूं, बिल्कुल सही है, आपके सामने यहां उपस्थित है। मुझे रेलगाड़ी में यात्रा करना अच्छी लगती है, कोई त्रुटि नहीं है। मुझे आब्लिक, मुझे या रेलगाड़ी में यात्रा करना अच्छी या अच्छा लगना चाहिए था, लगती है। मुझे रेलगाड़ी में यात्रा अच्छी लगती है, तो यहाँ रेलगाड़ी में यात्रा करना क्या है, मुझे यहाँ कोई त्रुटि त्रुटि कोई त्रुटि नहीं है। मुझे तो रेलगाड़ी में यात्रा करना, रेलगाड़ी में यात्रा करना बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की, विद्यालय में जलपान को उत्तम प्रबंध है, कोई त्रुटि नहीं है। किस वाले सेगमेंट में त्रुटि नहीं है? विद्यालय में जलपान को उत्तम प्रबंध है, कोई त्रुटि नहीं है। तो देखो विद्यालय में होना चाहिए ना, जलपान को, जलपान का उत्तम प्रबंध है ना, का यहाँ विद्यालय में जलपान का उत्तम प्रबंध होना चाहिए, को आ गया इस नाते ये क्या है, गलत है, बिल्कुल सही आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तुम सबसे सुंदरतम हो, तुम सुंदरतम हो, एक फूल की माला लाओ, मैं तो अवश्य ही आऊंगा। तुम सुंदरतम हो, वाक्य क्या है? तुम सुंदरतम हो, तुम सबसे सुंदरतम हो नहीं, तुम सुंदरतम हो किसी वस्तु के लिए क्या है, शुद्ध वाक्य के रूप में। अगला है, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य को छाटिए। इतने में कोई लपक कर धक्का देकर चला गया, इतने में कोई लपक कर धक्का देकर चला गया। इनमें इतने में कोई लपका आकर धक्का देकर चला गया। इनमें कोई लपक कर आया और धक्का देकर चला गया। इनमें इतने में कोई लपका आया और धक्का देकर चला गया। कौन सा वाक्य शुद्ध वाक्य को छाटना है? इनमें इतने में कोई लपक कर आया और धक्का देकर चला गया। इतने में इतने में कोई लपक कर आया और धक्का देकर चला गया। बिल्कुल सही वाक्य है। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? रमेश की आंख से आंसू बह रहे थे। गुरुजी आप मेरी कुटिया में पधारे, मैं कृतज्ञ हुआ, कृतकृत्य हुआ। रा, सारा राज्य उसके लिए एक थाती था थी। वह पेड़ पर एक चिड़िया बैठी है, पेड़ पर एक चिड़िया बैठी है जिसके सतरंगे पंख हैं। तो यहाँ पे क्या है? सारा राज्य क्या है? यहाँ पे शुद्ध वाक्य है, सारा राज्य उसके लिए एक थाती था। ठीक है, नेक्स्ट। तो आज के लिए यहीं पर इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों को।